Hey guys very very good morning welcome back to my channel मैं हूं मौसमी और आप लोग देख रहे हो माय लाइफ माय जर्नी आज है दिन फ्राइडे और अभी जो टाइम हो रहा है, सुबह का टेन थर्टी हो रहा है। अभी से मैं अपना ब्लॉग स्टार्ट कर रही हूँ। आई होप कि आप सब लोग ठीक ठाक होंगे। हम लोग भी सॉरी हम लोग ठीक नहीं है क्योंकि मेरा तबीयत थोड़ा सा ख़राब है, मेरा कंधे पे थोड़ा सा पेन हो रहा है तो अभी मैं जल्दी जल्दी काम करके शाम को जाऊंगी डॉक्टर के पास। अभी तो हस्बैंड ड्यूटी गया है तो वो लौटने के बाद शाम को हम जाएंगे। और अभी देखिए मैं ना घी बना रही थी तो वही मैं आप लोगों को दिखा रही थी। और ये जो है ना, ये मलाई मैं चार पाँच दिन जमा करके रखती हूँ। मैं बेटू के लिए गाय का दूध लेके आती हूँ तो वही जो मलाई होते हैं ना, वो जमा करके उसके बाद मैं घर पे ही घी बनाती हूँ। तो यहाँ पर देखिए, मलाई को हम अच्छे से फेंट लिए, उसके बाद पानी देके इसका जो मक्खन है वो हम एक बोल में रख रहे हैं तो उसके, उससे ही घी बनाएँगे। उसके बाद ये आप लोग फ्राइंग पैन या कढ़ाई ले सकते हो, उसके अंदर ये माखन हम डाल रहे हैं। तो ये डालने के बाद धीरे धीरे इसे चलाना है, ज़्यादा मतलब हाई हीट में नहीं, एकदम लो में नहीं तो ये कच्चा मतलब अंदर से ये ब्राउन हो जाएगा, ऊपर से कच्चा कच्चा पन रहेगा, इसीलिए इसे धीरे धीरे पकाना है। और यहाँ पर देखिए घी हो रहा है और हो रहा है यहाँ पर दूध बॉयल्ड। तो अभी मैं ना थोड़ा बहुत अंधेरा लग रहा था, इसीलिए चिमनी का लाइट ऑन किया है और अभी तक हमारा ब्रेकफास्ट भी नहीं हुआ है। तो यहाँ पर देखिए एक स्पून की मदद से मैं ऐसे ऐसे करके अच्छे से मेल्ट कर लूँगी और ये अभी थोड़ा सा वाइट है, ये जब तक ब्राउन ना हो जाए हम इसे पकाएंगे। तो यहाँ पर देखिए मेरा जो घी है बनके रेडी है एकदम और पूरा ब्राउन कलर हो गया है। अभी इसे स्टेन आउट करना है और ये देखिए कितना सारा घी हुआ है। तो बहुत ही इजी है घर पे घी बनाना, इस तरह से बना इस तरह से आप लोग ज़रूर घर पे ट्राई कर सकते हो, बहुत ही इजी है। और अभी देखिए मैं आज मुरमुरे खाऊंगी, इसलिए पकौड़ा बना रही थी, पत्ता गोभी का पकौड़ा। और ये तो रेसिपी ऑलरेडी मैं आप लोगों के साथ शेयर कर चुकी हूँ, इसीलिए और नहीं की हूँ। और बेटू यहाँ पर देखिए पढ़ाई कर रहा है, तो ये इंग्लिश मीडियम में पढ़ते पढ़ते हैं, बट मैं कभी कभी इसे बंगाली में ही पढ़ाती हूँ, नहीं तो इसको कुछ बंगाली में समझ में नहीं आएगा। तो इसको इसीलिए मैं कभी कभी बंगाली <laughs> पढ़ाती हूँ और ऐसे ही इसको बंगाली ज़्यादा पता नहीं है। तो स्कूल में तो इंग्लिश ही है, इसीलिए इसको ज़्यादातर पता नहीं है। तो यहाँ पर देखिए मैं, मेरा नहाना भी हो गया है और अभी मैं लंच बना रही हूँ। तो राइस उधर मेरा हो रहा है और इधर मैं बना रही हूँ इलिस। आज मैं ये सरसों देखिए बनाऊंगी, तो इसे फ्राई कर रही हूँ। जब तक वो हमारा फ्राई हो रहा है, यहाँ पर मैं मस्टर्ड सीड्स और पॉपी सीड दोनों एक साथ पेस्ट कर रही हूँ। ये दोनों देके मैं आज बनाऊंगी सरसों और खसखस देके। और कभी कभी मैं ना ये सिलपटा में भी पीस लेती हूँ, मुझे इसका टेस्ट जो है ना बहुत ही अच्छा लगता है खाने में। और मिक्सी भी यूज़ करती हूँ, बट थोड़ा सा मतलब क्वांटिटी कम है तो हम ज़्यादातर सिलपटा ही यूज़ करते हैं। चलिए मैं अभी इसे पीस लेती हूँ अच्छे से।
तो सरसों का पेस्ट हमारा रेडी हो गया है और अभी देखिए इल्सा फ़िश भी फ्राई हो गया है और आज मैं क्या क्या खाने पे बना रही हूँ आप लोगों को एक बार बता देती हूँ। आज बनेगा राइस, उसके साथ इल्सा फ़िश, बैगन भरता और एक मिक्स वेज बनाऊँगी और सुबह का जो पकौड़ा मैं बनाई थी वो रह गया है, वही से हो जाएगा हम लोगों का आज का लंच। तो यहाँ पर देखिए जो ऑयल रह गया था उसी में मैं ऐड करके, ऐड कर रही हूँ टोमेटो और टोमेटो हमारा अच्छे से गल जाने के बाद यहाँ जो सरसों और खसखस का पेस्ट मैं रेडी करके रखी थी वो दे रही हूँ और ये देने के बाद यहाँ पर ऐड कर रही हूँ मैं कश्मीरी मिर्च और उसके साथ टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक और थोड़ा सा हल्दी पाउडर। तो यहाँ देखिए ये पेस्ट जब हमारा ऑयल छोड़ना स्टार्ट कर देगा तो इसे हम मिक्स कर रहे हैं दो ठो सूखा सॉरी ग्रीन चिली और ग्रीन चिली देने के बाद थोड़ा सा पानी ऐड करूँगी। पानी देने के बाद इसे थोड़ी देर के लिए उबालना है पंद्रह बीस मिनट के लिए। उसके बाद देखिए यहाँ पर जब हमारा ये सरसों और खसखस एकदम अच्छे से पक जाएगा तो यहाँ पर मैं दे रही हूँ इल्सा फ़िश जो पहले से मैं फ्राई करके रखी थी और इसके ऊपर धनिया पत्ता देते और भी अच्छा होता, बट मेरे पास नहीं था इसीलिए तो ऐसे ही खाने में बहुत ही टेस्टी हुआ था, बहुत ही अच्छा। फ़िश कड़ी हमारा रेडी है और यहाँ पर मैं मिक्स वेज बना रही थी, कॉलीफ्लावर, आलू, सीम, उसके साथ ब्रिंजल दे के। तो ये ना मैं एकदम हल्का मसाला से करती हूँ, बहुत ही अच्छा लगता है खाने में। गाइस गुड इवनिंग। तो अभी जो टाइम हो रहा था इवनिंग का फाइव थर्टी हो गया है और अभी हम लोग जा रहे हैं थोड़ा सा मार्केट और मुझे डॉक्टर के पास भी जाना है क्योंकि मुझे कंधे पे जो ना है थोड़ा सा पेन हो रहा है क्योंकि मेरा जो है स्पॉन्डिलाइटिस है, इसीलिए मतलब विंटर के टाइम में हर साल ही दर्द होता है तो इसीलिए <laughs> डॉक्टर के पास ही मैं जा रही थी और थोड़ा बहुत मुझे घर के लिए शॉपिंग करना है और मेरे खुद के लिए भी। और बेटू अभी मेरे फ्रेंड के पास है, मेरे बगल वाले फ्लैट में मैं छोड़ के जा रही हूँ। तो चलिए पहले डॉक्टर के पास जाती हूँ, उसके बाद बाज़ार जाके आप लोगों से बातें करती हूँ। अभी जो है हमारा डॉक्टर को दिखाना हो गया है और हम लोग बाज़ार के अंदर हैं, हम लोग आसनसोल बाज़ार पे आए हैं। तो चलिए पहले शॉपिंग कर लेती हूँ, उसके बाद मैं आप लोगों को दिखाती हूँ घर जाके क्या क्या मैं शॉपिंग की हूँ।
थी तो उन्होंने दवाई दिया है, बोला है कि एक महीना तक ठीक हो जाएगा, एक महीने से पहले ही और थोड़ा एक्सरसाइज भी करना है, वो भी मुझे दिखाया है। और चलिए अभी मैं आप लोगों को दिखा दिखाती हूँ मेरा थोड़ा बहुत शॉपिंग। और ये जो पेन है ना विंटर में ज़्यादा हो जाते हैं, मतलब कहीं कभी हो हाथ पैर जहाँ का भी पेन हो डबल हो जाते हैं विंटर में। तो इसलिए हर साल मुझे यहाँ पर दर्द हो जाते हैं विंटर में, ज़्यादातर की काम करने से भी होते हैं और कभी कभी मतलब ठंड ज़्यादा हो जाती है तो मैं ठंडा पानी से नहा लेती हूँ तब भी हो जाते हैं। तो ठीक हो जाएगा, डॉक्टर ने बोला है। तो चलिए अभी मैं क्या क्या शॉपिंग करके लेके आई हूँ वो ही आप लोगों को मैं दिखाऊँगी। तो चलिए। तो ये देखिए, ये मैं ना अपने लिए एक स्वेटर स्वेटर लेके आई हूँ। ये पिंक कलर का है और ये जो देख रहे दिख रहे हो ना आप लोग, ये देखिए, इस तरह का डिज़ाइन का है। और ये देखिए, ये वाला अच्छा लग रहा है ना दिखने में। तो ये देखिए, और इसका ये बैक साइड है और ये फ्रंट एकदम सिंपल सा ही है। सिर्फ़ यहाँ तीन हाँ तीन कलर का बॉर्डर है, ग्रीन, ब्लू और उसके साथ है थोड़ा सा क्रीम कलर का। और एक मेरे लिए लेके आई हूँ ये शॉल, जिसको हम लोग बंगाली में चादर बोलते हैं। ये मैं डेली यूज़ के लिए लेके आई हूँ। तो चलिए मैं आप लोगों को एक बार दिखाती हूँ। ये देखिए, ये इस तरह का है और इतना सॉफ्ट है, क्या बताऊँ, बहुत ही सॉफ्ट है एकदम ऐसे। और हाँ ये तो था मेरे लिए कुछ शॉपिंग और हस्बैंड के लिए लेके आई हूँ मैं एक जीन्स। उसका बर्थडे था, आप लोगों को पता ही है, बट उस टाइम मैं कोई गिफ्ट नहीं दिए थे, तो कल बाजार गए थे, इसीलिए हस्बैंड के लिए भी एक जीन्स खरीद के लेके आए। उसके पास जीन्स था, बट वो जो था ना वो काम पे काम पे जाने के लिए निकाल दिया है, तो इसीलिए उसके लिए एक तो मैं लेके आई हूँ, तो दिखाती हूँ आप लोगों को। ये देखिए, ये है ये है और ये ना थोड़ा सा ग्रीन कलर का है। ये ग्रीन ग्रीन दिख रहा होगा आप लोगों को और ये ब्लू टाइप लग रहा होगा, बट इतना ब्लू नहीं है, ये थोड़ा सा ग्रीन ही है। और घर के लिए क्या लेके आई हूँ मैं आप लोगों को दिखाती हूँ। तो ये देखिए, ये मैं मेरे डाइनिंग टेबल के लिए लेके आई हूँ। ये इस तरह का है रेड और इसके साथ है वाइट, इस तरह का है। तो हो गया है और सबके लिए हुआ, मेरे बेटू के लिए नहीं लिया, ऐसा हो सकता है कभी। तो बेटू के लिए क्या लेके आई हूँ मैं आप लोगों को एक बार दिखाती हूँ, चलिए। तो ये देखिए, इसका जो पैकेजिंग है वो ओपन कर दिया है, इसीलिए आप लोगों को मैं दिखा नहीं पाई हूँ। उसके लिए एक आर एफ एल का मग लेके आई हूँ। ये <laughs> इस तरह का कप से उसको दूध पीना अच्छा लगता है, इसलिए उसका कप जो है ना वो ख़राब हो गया था तो उसके लिए एक नया वाला लेके आई हूँ। अच्छा है ना, ग्रीन कलर का है दिखने में। और एक ठो चीज़ ले तो ये देखिए, ये दो ठो हैंड टॉवल लेके आई हूँ मैं। ये एक ग्रीन और व्हाइट का है और ये पिंक और व्हाइट का है। और ये ना मैं बहुत दिन से सोच रही थी लेने के लिए, बट याद ही नहीं रहा था। कल हस्बैंड याद करके लेके आए तो मैंने उसे बोला तुम ना बहुत ही ज़रूरी सामान एक मतलब मैं जो भूल रही थी तुम लेके आए हो, उसके लिए थैंक यू. तो चलिए यही था हमारा छोटा मोटा शॉपिंग विंटर का। तो आप लोगों को मैं एक बार बैक कैमरा से दिखा देती हूँ क्या क्या है।
गाइस ये था हमारा विंटर का छोटा मोटा शॉपिंग और ये आप लोगों को कैसा लगा है मुझे ज़रूर कमेंट करके बताना। आई होप कि आप लोगों को अच्छा लगा होगा। और आप लोगों को मैं एक चीज़ दिखाना भूल गई थी, वो एक मिल्टन का वाटर बॉटल में लेके आई थी। और आज ना फ्राइडे को हम ब्लॉग स्टार्ट किए थे, आज सैटरडे है तो आज मतलब अभी सुबह का टाइम अभी इलेवन हो रहा है तो मैं थोड़ा सा रेडी हो गई हूँ, मुझे जाना है दूध लेने। और चलिए कल से मैं ये ब्लॉग स्टार्ट किए थे तो आज मैं एंड कर रही हूँ। आई होप कि आप लोगों को मेरे वीडियो पसंद आएगा और पसंद आए तो like comment share and subscribe my channel. Thank you.